जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया कि हमारे पास एक एनपीओ में मल्टीपल टाइप या मल्टीपल कैटेगरीज के फंड्स हो सकते हैं। हमारे पास एक इंडोमेंट फंड हो सकता है, हमारे पास रिस्ट्रिक्टेड फंड हो सकता है। रिस्ट्रिक्टेड फंड में हमारे पास इंटरनली रिस्ट्रिक्टेड फंड और एक्सटर्नली रिस्ट्रिक्टेड फंड हो सकता है, और चौथा हमारे पास अनरिस्ट्रिक्टेड या फिर जनरल फंड हो सकता है। अब आज के इस लेक्चर में, आज की डिस्कशन में हम इन सारे फंड्स में गिरने वाला कंट्रीब्यूशन, इन सारे फंड्स में जो डिफरेंट तरह की इन्वेस्टमेंट्स इनकम और इन सारे फंड्स को जब किसी एनपीओ के सोशल पर्पस के लिए, चैरिटेबल पर्पस के लिए यूज किया जाएगा, एक्सपेंस आउट किया जाएगा, तो इसे हम किस तरह से अकाउंट फॉर करेंगे, ये सारी बातें हम आज के डिस्कशन में, आज के इस लेक्चर में कवर करेंगे। देखिए, एनपीओ के केस में, एनपीओ के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में हमने कौन-कौन से स्टेटमेंट बनानी है। एक स्टेटमेंट पर हमने बनानी है statement of financial position, that is balance sheet. Balance sheet पे हमारे पास नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के एसेट्स आ रहे होंगे, current assets, non current assets आ रहे होंगे। नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन की लाइबिलिटीज आ रही होंगी, current liabilities, non current liabilities आ रही होंगी, और इक्विटी की जगह नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के फंड्स शो कर रहे होंगे। अब जो जो फंड्स हम कवर करेंगे, यही सारे फंड्स आपको एनपीओ की बैलेंस शीट पे भी देखने को नजर आ रही होगी। बैलेंस शीट के बाद जो अगली स्टेटमेंट हम बनाएंगे वो होगी हमारे पास income and expenditure statement. Income and expenditure statements में हमारे पास डिफरेंट जगहों से इनकम और एनपीओ के सारे एक्सपेंसेस प्रेजेंट हो रहे होंगे, और अल्टीमेटली या तो सरप्लस या डेफिसिट का नंबर आएगा। अगर एक एनपीओ की इनकम का नंबर एक्सपेंडिचर से ज्यादा है तो हमारे पास सरप्लस यानी कि excess of income over expenditure बनेगा, और अगर हमारे पास इनकम का नंबर कम है लेकिन एक्सपेंडिचर का नंबर ज्यादा है तो हमारे पास डेफिसिट यानी कि excess of expenditure over income का नंबर बन रहा होगा। तीसरी स्टेटमेंट हम बनाएंगे statement of changes in net assets या statement of changes in funds. अब statement of changes in net assets और statement of changes in funds के केस में हमारे पास एनपीओ के जितने भी फंड्स हैं, चाहे फिर वो इंडोमेंट फंड हो, चाहे फिर वो एक या एक से ज्यादा एक्सटर्नली रिस्ट्रिक्टेड फंड हो, चाहे फिर वो एक या एक से ज्यादा इंटरनली रिस्ट्रिक्टेड फंड हो, या फिर जनरल अनरिस्ट्रिक्टेड फंड हो, इन सारे फंड्स की हम एक मूवमेंट, इन सारे फंड्स की हम एक रिकंसिलेशन बना रहे होंगे कि साल के शुरू में इन डिफरेंट फंड्स का क्या बैलेंस आ रहा था, ड्यूरिंग द ईयर इन फंड्स में कौन-कौन से रीजंस की वजह से इंक्रीज आया, कौन-कौन से रीजन की वजह से डिक्रीज आया, और फिर साल के आखिर में इन फंड्स का क्या बैलेंस रह गया है, ये प्रेजेंटेशन हमारे पास statement of changes in funds में प्रेजेंट हो रही होगी।